मेरा पती मुझसे 15 साल बड़ा था, हम दोनों बहुत लराई जगड़ा करते थे एक दिन मेरे पती को परलाइसिस हो गया, अब तो वो विस्तर परपड़ा रहता था और रोता रहता था, और रोते रोते एस्टोरूम की तरफ इसारा करता रहता था मैं एस्टोरूम में जाकर देखती तो, वहां कोई भी नहीं होता था अचानक एक दिन मेरी पती का दिहान थो गया, उसे मरे हुए हपता ही गुजरा था कि मुझे उसकी सारे याद आने लगे, एक दिन नौकनारी आई थी तो मैंने सोचा आज मैं एस्टोरूम की सफाई कर लेती हूँ वहां सफाई करने चली गई और जैसे ही मैंने एस्टोरूम का दरवाजा खोरा मेरी जान निकल गई क्योंकि एस्टोरूम की सफाई करते हुए मुझे वहां कहते हैं भगबान सब के साथ इंसाब करता है साधी एक बहुत बड़े आदमी से कराई थी जो बहुत बड़ी पोश्ट पर था लेकिन मुझे से 15 साल बड़ा था और उसके सर पर एक भी बाल नहीं था हम सब साथ बाहर घुमने जाते तो लोग मुझे उसकी बेटी समझते थे उसने मुझे कहा कि मैं जादा खाना खाया कर करते हैं उसे गुसा आ गया उसने मेरे गाल पर जोरदार थप पर मारा अभी हमारी साधी को हपता भी नहीं हुए थे कि उसने मुझे इतनी जोर से मारा कि मैं जमीन पर गिर गई उसने कहा औरत हो औरत बनके रहो मेरे सर पर बैठने की जरूरत नहीं है मैं अच्छी तरह से जानता हूँ तुम औरोतों को अगर तुम्हें काबू में ना रखा जाए तो तुम पता नहीं क्या करो यहां इस घर में तुम मेरा खाती हो मैं ही तुम्हारे लिए सब करता हूँ तुम्हें कोई हक नहीं मेरी मजाग बनाने का मैंने कहा मैं मजाग नहीं बना रही थी लेकि जिससे मेरा बजन बढ़ जाया, कभी मेरे लिए पीजा लेकर आता था, तो कभी बर्गर मुझे, ये सब खाने की आदत नहीं थी, इसलिए मेरा पेट खराब हो गया, पर उसने तब भी कहा, अगर तुम खाओगी, तभी तो यही चीजे खाओगी, वरना नहीं खाओगी, उल जो जास्ती हो रही थी, वो किसी को बता भी तो नहीं सकती थी, उस आदमी ने मुझे पर हाथ उठाया, मुझे मेरे माता पिता और दुनिया वालों के सामने रुश्वा किया, मेरे घर वालों को गालिया दी, जरा भी इज़्जत नहीं करता, मुझे लगा था, कि चलो जो भी हुआ वो मेरा पती है, मेरा खर्चा तो उठाएगा ही, लेकिन अब तो उसने वो भी बंद कर दिया है, मुझे कहने लगा अपना खर्चा खुद उठाओ, मेरे पास तुम्हारे लिए पैसे नहीं है, अगर पैसे चाहिए तो अपने लिए नौकरी तलास कर लो, जीवन जब मैं उनको अपने पती के बारे में बताती तो वो सुनकर हैरान रह जाती थी, मेरे पास कोई भी नहीं था, जिसे मैं अपना दुख बता सकती, मेरे पती का कहना थाक, जब तक पत्नी को मारो नहीं, वो सीरी नहीं चलती, और सर पर चर्ट कर बैठ जाती है, इसलिए मैं अपने पत्नी को बिना वज़ा ही मार लेता हूँ अपने दोस्तों और इस दारों के सामने मेरी ब्याजिती करता रहता हमारे यहां कोई संतान भी नहीं हो रही थी मैं बहुत परशान थी लेकिन किसी को कुछ पता बता भी नहीं सकती थी सब से जूट बोलना परता था सब कुछ ठीक चल रहा है अच्छी भली जिन्दगी गुजर रही थी ना जाने कियो मेरे मता पिता ने मेरी साधी इस जैसे आदमी से कर दी कि मैं हर तरह से कोशिस करती कि मैं उसे पसंद आ जाओं उसकी हर पसंद नापसंद का ख्याल रगती वो जो कहता हूँ मैं वही करती उसकी हर बात मानती लेकिन मैं उसकी बात मानू या ना मानू उसे मुझ पर गुष्ण ही आता रहता था कभी कभी تو वो मुझे लगता था कि वो किसी और को पसंद करता है या कोई बात है इसका गुस्सा वो मेरे उपर उतारता है क्योंकि मुझे पर गुस्सा करने के बाद वो अपने दोस्तों के साथ बाहर चला जाता था उसके साथ घुमता फिरता हसी मजाक भी करता और बहुत खुस रहता था उसके दोस्त भी हमारे घर आते थे और जब मैं उसके दोस्त हमारे तो लगता था कि मुझे किसी की नजर लग गई है या किसी ने मेरे ऊपर काला जादू कड़ा दिया है क्योंकि जो कुछूू भी मेरे साथ हो रहा था वो सब समझ से बढ़े था मेरा पती जिस ओफिस में काम करता था, वहां खूब रिस्पत लिया करता था, नई से नई गाड़ियां मोबाइल बदलना बदलता रहता था, अपने लिए अच्छी चीज लेकर आता, अपने हर सोग को पूरे करता, लेकिन उसे मेरे खर्चे का जरा भी ख्याल नहीं था, मैं अपने सारे खर्चे कुरे करती, अब तो हम सब महले में भी मसूर हो गए थे, कि ये लोग बहुत लड़ते हैं, हमारी लड़ाई भी जादा ही हुआ करती थी, लेकिन एक दिन, तो हद ही हो गई या, उसने मुझसे बिना वज़ह से लड़ना शुरू कर दिया, मेरे पती न मेरे पास पैसे नहीं है, और अभी मेरी सेलरी भी नहीं मिली है, वो इस वात को लेकर खूब लड़ा, और कहने लगा, मुझे तुम्हारे साथ रहना ही नहीं है, तुम मुझे अच्छी नहीं लगती, आस तक तुमने मेरे लिए जगा नहीं बनाई, बात कहां से कहां और उसको दोड़ा पर गया, मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ, रात का समय था मैं उसे डॉक्टर होस्पिटल ले गई, डॉक्टर ने कहा कि आपने आने में देर कर दी है, आपके पती को परलाइसिस हो गया है, अब ना ये चल सकते हैं और ना बोल सकते हैं, उ गुस्ते की वज़े से उनका बीपी हाई हुआ और अटेक आ गया, खेर हपते भर होस्पिटल में रहें, फिर घर आ गया, अब मैं ही उनका ख्याल रखा करती थी, वो बोल नहीं सकता था, ना ही हील सकता था, लेकिन उसे अपने किये पर अब भी कोई अफसोस नहीं था, मै जैसा भी था, मेरा पती था, मैं नहीं चाहती थी कि उसके साथ कभी ऐसा कुछ हो, एक पत्नी कभी भी अपने पती का बुड़ा नहीं सो सकती है, चाहे पती जैसा भी हो, अब तो हमारे घर में पैसो की भी परसानी होने लगी, नौकरी भी करती, घर का काम भी करती, और उस उसे भी संभालती अब उसकी आँखें बदलने लगी वो सोचने लगा था कि मेरी पत्नी जिसके साथ मैंने इतना बुड़ा किया उसे मारा पिटा उस पर गुशा किया अब भी वो मेरा इतना ख्याल कर रही है मेरी खित्मत कर रही है एक दिन मेरे पती ने मुझे अजीब सा इसारा किया मैं समझी नहीं कि वो क्या कर रहा है उसने अपनी उंगली से इसारा किया कि मुझे लगा कि वे कह रहा है कि मुझे बातरूम जाना है या मुझे भूख लगी है लेकिन आज उसने जो इसारा किया वो अलग था वो इस्टोर रूम की तरफ इसारा कर रहा था ले पर आपको इंटोर रूम जाना है, तो उसने मना कर दिया, मैंने घर में एक नौकरानी रख ली थी, क्योंकि मैं आधे दिन घर में नहीं रखती थी, और अपनी नौकरानी भी नहीं छोड़ सकती थी, अगर मैं नौकरी नहीं करती, तो घर का खर्चा कैसे चलाती, इसलिए मै उसकी अभी तक की तनखा और फंड है, उसका मिलने में थोरस टाइम लगेगा, जब मैं उनको फोन करती, तो वो कोई बहाना बना लेते, वो पैसे भी हमें नहीं मिल रहे थे, और मेरे पती का काम ऐसा था, उसे बहुत लोग जानते थे, और उससे डरते थे, उसके दसकत के ब इसे ही उसका बुड़ा समय आया, सब ने साथ छोड़ दिया, अब उसे एहसास हुआ कि मेरे बुरे समय में मेरी पतनी ही मेरे साथ है, वो रोज रात को इस्टोर की तरफ हिसारा करता और रोता रहता, उसे देखकर मुझे भी रोना आ जाता था, क्योंकि मुझे उसकी ऐसी हालत देखी नहीं जाती थी, हमारी साथी को पांस साल हो गया थे, और इन पांस सालों उसने मुझे चैन का सांस लेने नहीं दिया, हर रोज मेरा खुन जलाता था, बहुत तकलीद दी है, उसने मुझे लेकिन मैंने उसे माप कर दिया है, था, साथ उसको उसके लिए ही सजा मिल रही थी. उसे और सजा नहीं देना चाहती थी. वो रोता रहता था और बार-बार इसारा करता मैं उसके इसारे पर जाकर देखती ही लेकिन मुझे वहाँ कुछ नहीं मिलता ना उसकी कोई चीज वहाँ थी और ना ही कोई ऐसी चीज ती जो उसे चाहिए हो अब बार बार इंसान एक चीज की तरह पिसारा कर रहा है इसका यहीं मतलब है कि कोई बात तो जरूर है लेकिन मैं समझ नहीं पा रही थी एक दिन उसकी कजिन हमारे घर आ गई और हैरत की बात है वो उससे तो नहीं मिली लेकिन मुझसे अजीब बाते कर रही थी कहने लगी तुम्हारे पती का तंखा और फंड के पैसे कम मिलेंगे मैंने कहा पता नहीं मैं रोज फोन करती हूँ और लोग कुछ ना कुछ बहाना बना देते हैं कहने लगी बहुत सारे पैसे होंगे ना तुम इतने पैसों का क्या करोगी मैंने कहा अपन लेकिन वह मुझे अपने पैसे नहीं देते थे बोली तब तो जरूर इसने दूसरी साधी कर ली होगी मैंने कहा अगर ऐसा होता तो आउरत अभी तक अहां आ गई होती लेकिन मेरी पती ने मुझे ऐसा कुछ नहीं बताया और ना ही उसने मुझसे छुपा कर दूसरी साधी की है उसने कहा तुम जूट बोल रही हो इसकी सारी दौलत तुम्हारे पास ही है यह कई लोगों से लाखो रुपे रिस्वत लेता था तुम्हारे उपर ही उड़ाता होगा तुम्हारे नख्रे देखता होगा मुझे भी गुस्सा आ गया मैंने कहा देखो मैं खुद नौकरी करती हूँ सर्दी हो या गर्मी या मेरी तब्यत खराब हो मैं जरूर अपनी नौकरी पर जाती थी महिने के 30 दिन अपना असर खपाने के बाद मुझे 30,000 रुपे मिलते हैं और वो भी घर के खर्चे में खत्म हो जाते हैं तुमें उसके पैसे चाहिए तो खुद तलास कर लो उसके पैसे भी उसकी दूसरी पत्नी भी अगर मिल जाये तो मुझे बता जाना और कहा कि तुम बहुत बत्तमिज हो और तुम्हारा पत्नी भी ऐसा ही था इसलिए आज इस हाल में पढ़ा है तुम देखना कहीं तुम भी इसी हाल में न पहुंच जाओ आज वो लोगों का मोहताज है कल तुम्हें भी मोहताज न बन जाना पड़े अगर ऐसा हुआ तो तुम दोनों का ख्याल कौन रखेगा तुम तो तरब तरब कर भगवान को प्यारे हो जाओगे मैं उसकी बाते सुनकर हैरान रह गई और सुचने लगी कैसी दुनिया है ये लोग किसी भी हाल में आपको नहीं छोड़ते मैंने उससे अभी तमीज के साथ कहा तुम यहां से जा सकती हो फिर वो चली गई मैंने सब बात अपने पती को बताई वो सुन भी रहा था समझ भी रहा था और रो रहा था वो मुझसे साथ बाते करना चाहता था लेकिन अब वो बोल नहीं सकता था अगले दिन मैंने डॉक्टर से चेक अप कराया तो डॉक्टर ने भी यही कहा कि इनके ठीक होने की उमीद बहुत कम है अभी तो यह ऐसे ही रहेंगे आगे भगवान की मर्जी लेकिन अगर आप चाहे तो किसी और डॉक्टर को दिखा सकती है या किसी और सहर ले जा सकती है डॉक्टर हर मां आकर चेक करते थे लेकिन कोई अच्छी ख़वर नहीं मिल रही थी बस मेरा पती बार बार इस्टोरों की तरफ इसारा करता रहता और मैं समझ नहीं पाती थी कि वो क्या कहने की कोशिस कर रहा है वो यूहीं रोता रहता डॉक्टर कहते अगर ये रोते रहेंगे तो इनकी आखे खराब हो जाएगी और दवाई भी असर नहीं करेगी मैं उन्हें संझाती और कहती कि आप रोया ना करें सब रिस्ट करें एक दिन जब सवेरे में उनको जगाने की गई तो मैंने देखा कि व जाग नहीं रहे थे तब मुझे एहसास हुआ कि वो इस दुनिया में नहीं रहें मेरे पेरो तरे जमीन निकल गई मैंने डॉक्टर को बुलाया उन्होंने कहा कि इनका देहांत हो चुका है और इनके लिए यही अच्छा हुआ क्योंकि यह जीने की वहीं छोड़ चुके थ अच्छा हुआ इन्हें भगवान ने बुला लिया मुझे यह सुनकर बहुत ही सदमा लगा और मैं रोने लगी वह जैसे भी थे आखिर मेरे पती थे उन्होंने मेरे साथ कुछ भी किया हो लेकिन उन्हें भी जीने का हक था मैंने पूरी इज्जत के साथ उनका क्रिया करम क मैं कुछ समय नोकरी पर नहीं गई मैं घर में ही रहती और मेरे साथ घर में एक नोकरानी रहती थी वही घर का सारा काम करती थी खाना बनाना सफाई करना कप्रे धोना मेरी पती के दिहान के वाद मेरा किसी काम में दिल नहीं लगता था एक दिन किसी ने दरवाजा बजाया और मुझे नौकरानी ने आकर बताया कि मुझे से कोई औरत मिलना चाहती है उसके साथ बच्चे भी है मैंने कहा क्या नाम है उसने मुझे नाम बताया मैंने कहा मैं इस नाम की किसी औरत को नहीं जानती थी और नहीं उसके बच्चे को मैंने कहा कौन है आप उसने कहा मैं तुम्हारे पती की दूसरी पत्नी हूँ और अब वो मर गया है तो मैं अपना और अपने बच्चों का हिस्सा लेने आई हूँ तुम्हारे पती ने तीन साल पहले मुझसे छुपकर शादी कर ली थी और तीन साल में मेरे दो बच्चे भी हैं अब मैं अपना हक लेने तुम्हारे पास आई हूँ जब मैंने ये बात सुनी तो मुझे उस औरत का ख्याल आ गया जो उस दिन हमारे घर पर आई थी इसका मतलब वो गलत नहीं कह रही थी और इनके बाकी रिस्तदार भी सही सोचते थे मैंने कहा तुम्हें सरव नहीं आई एक साधी सुधा आदमी से साधी करते हुए उसने कहा इसमें मेरा क्यात कसूर है वो तुम्हें पसंद नहीं करता था तुम उसे अच्छी नहीं लगती थी और मैं खुबसूरत हूँ, हसीन हूँ और मेरे पीछे पर गया और मुझसे साधी कर ली मैंने कहा खुबसूरत तो मैं भी थी, लेकिन उसने मुझे जान बुचकर बसूरत कर दिया है उसने कहा मर्द ऐसा क्यों करेगा साध तुम्हारी किसमत ही खराब थी खैर छोड़ो इन बातों को अब वो इस दुनिया में नहीं रहा मेरा हिस्सा मुझे दे दो मैंने कहा वो मेरे पास कुछ नहीं छोड़ कर गया है मैं अपना खर्चा भी अपनी नौकरी करके ही चलाती हूँ और जो उसके फंड और तनखा है वो अभी तक मिला नहीं है जब मिल जाएगी तो मैं तुम्हें उसमें से आधा पैसे दे दूँगी और रहा ये घर तो ये घर भी किरायका है और इसे मैं चलाती हूँ तुम्हारा पती नहीं चलाता था वो मुझे पैसे भी नहीं देता था तुमने उसके जीते जी बहुत ऐस कर लिया अब तुम्हें क्या चाहिए वो औरत मुझे से लड़ने लगी और मेरे पुरे घर की तलासी लेने लगी मैंने कहा यहां कुछ नहीं है जाओ यहां से मेरा बीपी बढ़ने लगा मुझे उसकी हरकत से बहुत गुस्टा आ रहा था और औरत बहुत जिद्धी और बत्तमिश थी जब उसे कुछ नहीं मिला तो वो चली गई और कह कर गई कि मैं तुम पर नजर रखूंगी जब उसके पैसे आ जाएंगे तो मैं खुद लेने आ जाऊंगी मुझे सब कुछ पता चल गया जाएगा मेरी नौकरानी ने बताया कि वो उस औरत को जानती है वो बहुत बिगरी हुई औरत है अमीर आदमी को पहले फसाती है फिर उससे साधी करती है और फिर उसके बाद उनके सारे पैसे ले ले लेती है या तलाक का नाम प्रवच्चु का खर्चा मांगती है अब पता नहीं उसने ऐसा क्यों किया लेकिन ये अच्छी औरत नहीं है उसको तो सारा मुहला जानता है मैंने कहा मेरी जिन्दगी में कुछ अच्छा नहीं हो सकता पती ने भी मुझे तंग किया और जाने के बाद भी मेरे गले में मुसीवट डाल कर गया क्या करूं अभी मेरे पती को मरे हुए ज्यादा समय नहीं हुआ था मुझे बार बार अपने पती का ख्याल आता वो इस्टोरून के तरफ इसारा क्यों करता था अपने आखिर समय में वो यही इसारा कर रहा था मुझे में उसकी याद बस गई थी औरत भी बहुत अजीब ह जब किसी से महबत करती है तो उसकी बेवफाई भी माफ कर देती है लेकिन मन के अंदर इतनी ताकत नहीं होती है कि मुझे तो आज तक ये समझ नहीं आया कि मेरे पती ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया जब कि मैंने तो हमेशा उससे महबत में अपने घर से भी यही सोच कर आई थ थी कि हमेशा अपने पती का साथ दूंगी देखने में भी अच्छी थी लेकिन साइद उसके दिल में जगा ना बना सकी और खुबसूरत है या नहीं मर्द की नजर तैक करती है अगर कोई और एक बार मर्द को खुबसूरत लग जाए और अगर वह खुबसूरत ना भी हो तो उसे अपने दिल की मलिका बना कर रखता है और वो कभी कभी बहुत खुबसूरत और और भी मर्द के दिल को नहीं भाती है तो मेरी जैसी हो जाती है क्योंकि आजकल तो खाला ही ऐसे थे कि मैं अब दिन भर रोती रहती थी खाना भी नहीं खाती थी हर समय दिमाग ठेंजन में रहता था लेकिन मेरे पास अब क्या रह गया था मेरी उमर भी अब ही कोई जादा नहीं हुई थी मुझे किसी से साधी भी नहीं करनी थी मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था मैं सिर्फ अपनी जिन्दगी चैन सुकुन से और अपने तरीके से जीना चाहती थी और मेरे दिल में अब कोई चाहत बाकी नहीं रही थी मेरी जिन्दगी का कोई मकसद नहीं था मैं घर में ही रहती मेरे पती के पैसे भी नहीं आ रहे थे और उनकी दूसरी पत्नी फोन करकर मुझे परशान करती रहती, पैसो का पूच पूच कर मुझे तंग करती रहती थी, मेरे पास सब पैसे खत्म हो गए थे, मैंने नौकरानी से भी कहा कि वो काम छोड़ कर चली जाए, मैं अब उसको पैसे नहीं दे सकती, मैं हैरान रह गई जब एक दिन वो मेरे लिए खुद अपने घर से खाना बना कर लाई और कहने लगी, आप बहुत अच्छी है मैडम, आपने मेरा बहुत ख्याल रखा है, मेरे पास इतना ही है, मैडम मैं आपके लिए खाना ही ला सकती हूँ, उस दिन मुझे पता चल गया कि अगर हम दुनि अगर मेरे हालात अच्छे हो गए, तो मैं तुम्हें ही काम पर बुला लूँगी, और तनखा भी दे दूँगी, उधर उनके ऑफिस वाले पैसे देने के तयार नहीं थे, सायद वो पैसे खाना चाते थे, इधर उनकी पत्नी ने मुझे तंग करकर लखा था, मेरी एक दोस बहुत जादा गंदा हो रहा था, वैसे भी करने को कुछ नहीं था, मैंने सुचा आज सफाई कर लेती हूँ, मैं स्टोर रूम में चली गई, वहां जाते ही, मुझे अपने पती के याद आने लगी, मैं सोचने लगी कि वो बार बार इधर इसाड़ा क्यों करते थे, कि पैरो तले जमीर निकल गई, मुझे एकिन नहीं हुआ कि मेरी आँखे क्या देख रही है, इस दीबार के पीछे एक कमरा बना हुआ था, और उसमें एक तिजोड़ी बनी हुई थी, जब मैं अंदर गई तो मेरे पैरो तले जमीर निकल गई, उसके अंदर धेर साड़ी में मसूर था कि वह बहुत ज़्यादा रिस्वत लिया करते थे, साइद ये सब उन्हीं रिस्वत के पैसों का बना हुआ था, मैंने सब समान वहां से निकल लिया और उस जगह को बंद कर दिया, और पहले की तरह कर दिया, ताकि कोई पहचान न सके, अगली दिन मैं नोकरा पती को दूसरी पतनी को दे दूँ, लेकिन नोकरानी ने बताये कि यो दोनों बच्चे उसके नहीं थे, वो जूट बोल रही थी, वो बच्चे किसी और के थे, वो आपके पती के बच्चे नहीं थे, वो औरत हमारे महले में रहती है, कल एक आदमी आया था, और अपने प्रामा कर के पैसे एटती है, मैं खामोस उसकी बात सुनती रही, मैंने नौकडानी को उसकी तनखा और कुछ पैसे दे दिये, उसे लगा कि साइद मुझे आफिस से पैसे मिल गये हैं, लेकिन आफिस वाले तो पैसे खा कर बैठ गये थे, मैं वहां से चली गई, मैंने कुछ समान भी उसे दे दिया, और थोड़ा वह समान अपने साथ लेकर दूसरे सहर चली थी, वहां पर ही मैंने नौकरी करनी शुरू कर दी, आज मेरे पास घर ही है, गाड़ी भी है, और मेरे अपने पती के नाम से एक अनाथ आसरम बनबा रही हूँ, क्योंकि ये पैसे उनके ही थे, उन्हें रखे थे, और वो तो मुझे देना भी नहीं चाहते थे, लेकिन साथ किसमत कोई ही मनजूर था, ये पैसे मुझे ही मिलने थे, मैं इन पैसों से कोई अच्छा काम करना चाहती थी, ये सब सुनने में अजीब लगता है, लेकिन मेरा पती मुझसे पंदरा साल बड़ा था, उसने इतने सालों से ये पैसा जमा किये थे, लेकिन वो इसे खर्च नहीं कर पाया, यही तो जीवन है, इसमें मुझनीच होती रहती है, लेकिन अब मैं किसी पर भरोसा नहीं कर सकती, इसलिए दूसरी साधी नहीं करना चाहती, मैंने आगे पढ़ाई करने का फैसला किया, ताकि मैं एक अच्छी जॉब कर सकूँ, क्योंकि चाहे आपके पास दौलत या कदरिया क्यों नहीं हो, वो एक दिन खत्म हो जाता है, मैं अपने पती को खुसी से याद करती हूँ, और उसकी आत्मा के लिए भगवान से प्रातना करती हूँ, क्योंकि वो जै सब्क्राइब कीजिए, थैंक्स फॉर वाचिंग,